अरे दोस्तों याद है जब पूरी फिल्म देखना एक नॉर्मल बात लगती थी जब हम घंटों तक एक ही कहानी में खो जाते थे और हर सीन का आनंद लेते थे अब जमाना बदल गया है और हमारे देखने का तरीका भी अब हम लंबी कहानियों के बजाए छोटे छोटे वीड उफंक का जमाना है जहां फंद्रह सेकंड में आप स्टार बन सकते हैं ये प्लेटफर्म्स हमें एक Нए दुन्या में ले जाते हैं जहां हर किसी को अपनी और आकरशित करते हैं हर कोई अपने dance moves दिखाना चाहता है और viral होना चाहता है खाना बनाने के नुस्खे हैं जो हमें कुछ ही मिनिटों में एक नई रेसिपी सिखा देते हैं ये वीडियो हमें प्रेरित करते हैं कि हम भी कुछ नया ट्राई करें और ऐसे वीडियो हैं जो आपके दिमाग को घुमा देंगे कभी-कभी ये वीडियो इतने मज़ेदार होते हैं कि हम उन्हें बार-बार देखते हैं लेकिन इन सब को हलके में मतलो ये छोटे वीडियो सिर्फ मनोरंजन के लिए नहीं है बलकि ये हमें कुछ नया सिखाते भी हैं ये छोटे वीडियो बहुत ताकतवर हैं ये हमारे विचारों को बदल सकते हैं हमें नई चीज़ें सिखा सकते हैं और यहां तक कि हमारे जीवन को भी प्रभावित कर सकते हैं। यह बदल रहे हैं कि हम कैसे दुनिया को देखते हैं, कैसे सोचते हैं और कैसे प्रतिक्रिया करते हैं। सोशल मीडिया ने हमारे जीवन का एक एहम हिस्सा बन गया है। और यहां तक की हमारा दिमाग कैसे काम करता है, तो अपना फोन उठाओ और इस नई दुनिया का हिस्सा बनो, और चलो, इस अजीबो ग्रीब, मज़ेदार और कभी-कभी परेशान करने वाले छोटे वीडियो की दुनिया में डुपकी लगाते हैं, यहां हर दिन कुछ नया ह कुछ अनोखा है, और कुछ ऐसा है जो आपको हैरान कर देगा सबसे पहले थोड़ा इतिहास जान लेते हैं, टिक टॉक, जो चीन की कंपनी बाइट डैंस का बनाया हुआ है, इंटरनेट पर छा गया जैसे कोई नया खिलोना मिल गया हूँ अचानक से हर कोई टिक टॉक पर वीडियो बना रहा था, डांस कर रहा था, फेस्बुक जो कभी पीछे नहीं रहता, उसने 2020 में इंस्टग्रेम रिल्स लॉंच कर दिया, यह ऐसा था जैसे आपके दादा जी कोई नया डांस सीख रहे हूँ, देखने में प्यारा, लेकिन थोड़ा अजीब, लेकिन बात यह है कि दोनों प्लैटफॉर्म्स अब बहुत बड़े हो गए हैं, करोडो यूजर्स, अर्बों व्यूज और इतना इंगेजमेंट की बड़े-बड़े लोग भी हैरान है, तो हम इन छोटे-छोटे वीडियो के दिवाने क्यों हैं, इसके पताओ तो, आजकल किसी के पास इतना समय नहीं है कि वो आधे घंटे का टीवी शो देखे, जबकि उतने ही समय में आप बारह कुत्तों के वीडियो देख सकते हैं, लेकिन घबराव मत, हाँ, छोटे वीडियो में हमें ऐसे जोंबी बनाने की ताकत है, जो एक जगह ध्यान के इंद्रित नहीं कर सकते, लेकिन ये सब बुरा नहीं है, कुछ लोग कहते हैं कि हमारा दिमाग बस इस नई दुनिया के हिसाब से ड़ल रहा है, जहां हर जगह जानकारी ही जानकारी है, हम जल्दी से जरूरी जानकारी निकालने में माहिर हो रहे हैं, इसे डिजिटल अच्छा बुरा और वाइरल छोटे वीडियो की दुनिया के असली किस्से अब बहुत बातें हो गई चलिए कुछ असली उदाहरन देखते हैं याद है वो आदमी जो स्केटबोर्डिंग करते हुए वाइरल हुआ था हाँ वो सच में हुआ था और वो रातों रात स्टार बन गया छोटे वीडियो समाज में बदलाव लाने के लिए भी एक जबरदस्त औजार रहे हैं हैश ब्लैक लाइव्स मैटर याद है है हैश मीटू इन आंदोलनों को टिक टॉक जैसे प्लेटफॉर्म पर जोर मिला जिससे पता चलता है कि छोटी कहानियां कितनी ताकतवर हो सकती हैं लेकिन किसी भी ताकतवर चीज की तरह इसका इस्तिमाल अच्छे या बुरे दोनों के लिए किया जा सकता है गलत जानकारी आग की तरह फैलती है अफवाहें फैलती है और वाइरल होने के चकर में लोग कुछ भी कर गुजरते हैं भाग्चे क्या ये बस एक दौर है छोटे वीडियो का भविश्य तो अब आगे क्या क्या छोटे वीडियो बस एक फैशन है जो कुछ समय बाद गायब हो जाएंगे या फिर ये मनोरंजन बातचीत और शायद हमारी सभ्यता का भविश्य है आपका अंदाजा भी मेरे जितना ही सही है लेकिन एक बात पक्की है छोटे वीडियो यहां रहने वाले हैं कम से कम कुछ समय के लिए तो जरूर ये हमारी डिजिटल जिंदगी का हिस्सा बन गए है और इनका असर और भी बढ़ने वाला है भाग साथ मनोरंजन से आगे ब्रांट्स कैसे कमाई कर रहे हैं छोटे वीडियो से अब बात करते हैं पैसे की क्योंकि जहां लोगों का ध्यान होता है वहां पैसा भी होता है और यकीन मानिये ब्रांट्स इस मौके को हाथ से जाने नहीं देना चाहते स्पॉंसर्ड वीडियो से लेकर इन्फ्लूइंसर मार्केटिंग तक कमपनिया नए नए तरीके ढूंड रही हैं टिक टॉक और रील्स पर अपनी जगह बनाने के लिए और ये काम भी कर रहा है छोटे वीडियो मार्केटिंग के लिए बहुत अच्छे हैं खास कर जब बात आती है नौजवानों तक पहुँचने की जो किसी भी पुरानी तरह के विग्यापन को पसंद नहीं करते भाग आठ अंधेरा सचलत अफवाहें और प्रसिद्धी की कीमत लेकिन छोटे वीडियो की दुनिया में सब कुछ अच्छा नहीं है यहाँ पर हर दिन लाखों लोग अपने वीडियो पोस्ट करते हैं और उन में से कुछ ही वाइरल हो पाते हैं लेकिन इस सफलता के पीछे छिपे हुए कई अंधेरे पहलू भी है किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की तरह यहाँ भी कुछ बुराया है लोग अपने जीवन को सबसे अच्छा दिखाने के लिए हर संभब प्रयास करते हैं और इस प्रक्रिया में वे खुद को खो देते हैं यह एक अंतहीन दौड बन जाती है जहां हर कोई सबसे अच्छा दिखना चाहता है हम बात कर रहे हैं लट की ऑनलाइन बदमाशी की और खुद को सबसे अच्छा दिखाने के दबाव की सोशल मीडिया पर बिताया गया समय धीरे धीरे एक लट बन सकता है जो हमारे मानसिक स्वास्थे पर बुरा असर डालता है इसके अलावा ऑनलाइन बदमाशी और ट्रोलिंग भी एक बड़ी समस्या है जो लोगों को मानसिक रूप से कमजोर बना सकती है और गलत जानकारी फैलाने की बात तो है ही जिसके असली दुनिया में भी बुरे नतीजे हो सकते हैं अफवाहें और गलत जानकारी बहुत तेजी से फैलती हैं और लोग बिना सोचे समझे उन पर विश्वास कर लेते हैं इससे समाज में भ्रम और डर का माहौल बन जाता है फिर है अचानक मशूर होने का दबाव एक पल आप बस एक आम इंसान है और अगले ही पल आप एक वाइरल स्टार बन जाते हैं यह अचानक मिली प्रसिद्धी बहुत भारी पड़ सकती है खास कर उन लोगों के लिए जो इसके लिए तयार नहीं होते एक पल आप बस एक आम इंसान हैं जो अपनी बिल्ली का वीडियो पोस्ट कर रहे हैं और अगले ही पल आपको बड़ी-बड़ी कमपनियों के आनफर मिल रहे हैं और आप पत्रकारों से बच रहे हैं यह सब बहुत जल्दी होता है और इसे संभालना बहुत मुश्किल हो सकता है यह सब संभालना मुश्किल हो सकता है खास कर उन नौजवानों के लिए जो अभी खुद को समझने की कोशिश कर रहे हैं वे अपने जीवन के सबसे महत्वपूर्ण समय में होते हैं और इस समय में उन्हें सही मार्गदर्शन और समर्थन की आवश्क्ता होती है सोशल मीडिया की दुनिया में खुद को खोने के बजाए उन्हें अपने असली जीवन पर ध्यान देना चाहिए भाग 9 तो क्या हम सब बर्बाद हो गए हैं? तो क्या फैसला है? क्या छोटे वीडियो वर्दान है या अभिशाब? क्या ये छोटे वीडियो हमारे जीवन को बहतर बना रहे हैं या हमें और भी उल्जा रहे हैं? क्या ये अच्छे के लिए है या फिर हमें बर्बाद कर देंगे? सच तो ये है कि ये दोनों ही है ये छोटे वीडियो हमें मनोरंजन और जानकारी का एक नया तरीका देते हैं, लेकिन साथ ही ये हमें एक अंतहीन लूप में भी डाल सकते हैं. किसी भी ताकतवर चीज की तरह, ये हम पर निर्भर करता है, कि हम इसका इस्तिमाल कैसे करते हैं. हम इसे एक साधन के रूप में देख सकते हैं, जो हमें नई चीजें सिखा सकता है, हमें प्रेरित कर सकता है, और हमें दुनिया के साथ जोड़ सकता है. हम चुन सकते हैं कि हम सोच समझ कर इनका इस्तिमाल करें इन प्लेटफॉर्म का इस्तिमाल लोगों से जुडने के लिए करें नई चीजें सीखने के लिए करें और शायद दुनिया को थोड़ा बेहतर बनाने के लिए करें हम इन छोटे वीडियो का उपयोग अपने ज्यान को बरहने के लिए कर सकते हैं अपने दोस्तों और परिवार के साथ जुडनने के लिए कर सकते हैं और यहां तक की सामाजिक मुद्दों के प्रती जागरूखता फैलाने के लिए भी कर सकते हैं या फिर हम बस ऐसे ही देखते रहें जब तक हमारा दिमाग खराब न हो जाए हम इन वीडियो में इतना खो सकते हैं कि हमें समय का पता ही नहीं चलता हम अपने महत्वपूर्ण कारियों को भूल सकते हैं और हमारी उत्पादक्ता पर इसका बुरा असर पर डीडरी अच सकता है चुनाव आपका है दोस्तों लेकिन फिर मुझे दोश मत देना जब आपका ध्यान एक मक्खी जितना रह जाए ये आपके उपर है कि आप इन छोटे वीडियो का कैसे उपयोग करते हैं आप इन्हें एक साधन के रूप में देख सकते हैं या फिर एक व्यासन के रूप में याद रखें समय बहुत कीमती है और इसे सही तरीके से उपयोग करना हमारी जिम्मेदारी है मैंने आपको चेतावनी दी थी अब ये आपके उपर है कि आप इस चेतावनी को कैसे लेते हैं सोच समझकर निर्णे लें और अपने समय का सही उपयोग करें याद रखें हर चीज का एक सही और गलत तरीका होता है और ये आपके उपर है